Hello guys, welcome to my channel Graphics Planet. और आज की इस वीडियो में बात करने वाले CONTENTAWAREFILL के बारे में। तो देखिए हमारे पास CONTENTAWAREFILL भी है और CONTENTAWAREMOVE TOOL भी है। तो उससे पहले एक चीज़ देख लीजिए, ये इमेज पहले ऐसा था, बाद में ये ऐसा हो गया। तो यही है CONTENTAWAREFILL की काम। तो उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा। हम ऑब्वियसली इस इमेज को ऐसे ट्रांसफॉर्म करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं एक छोटा सा चीज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा। तो उसके लिए हम एक न्यू लेयर ले लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही देखिए, तो मैंने पहले आप लोगों को क्या बताया था कि किसी भी सिलेक्शन में आप लोगों को अगर कोई कलर फिल करना है, मान लीजिए हमें यहाँ पे फोरग्राउंड पे कुछ ऐसा कलर है, तो अगर हमें इस पर फोरग्राउंड कलर फिल करना है तो उसका शॉर्टकट था ऑल्ट बैक स्पेस, और अगर बैकग्राउंड कलर फिल करना होता था तो हम प्रेस करते थे कंट्रोल बैक स्पेस। तो बैकग्राउंड में व्हाइट है तो व्हाइट ही आ रहा है। देखिए अगर यहाँ पे चेंज कर दिया तो देखिए ये कंट्रोल बैक स्पेस ये काम करेगा। तो अब देखिए हमारे पास यहाँ पे एक और फील भी है जो कि है शिफ्ट बैक स्पेस। तो शिफ्ट बैक स्पेस दबाने पे यहाँ पे आपके पास फील का एक डायलॉग बॉक्स आ रहा होगा। तो आप यहाँ पे ना करके आप अगर आपको शॉर्टकट याद नहीं रहता है तो आप यहाँ पे एडिट पे जाके भी फील कर सकते हैं। तो वही सेम चीज़ आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपका फोरग्राउंड कलर है, बैकग्राउंड कलर है, और एक चीज़ आपके पास ये है कि कलर आप सिलेक्ट कर सकते थे कौन सी कलर आपको चाहिए। तो यहाँ से हमने अगर ये वाला कलर ले लिया तो देखिए ये ओके करने पर ये वही कलर फिल कर देगा। तो यहाँ पे फिर से देखिए आप कुछ कुछ चीज़ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। यहाँ पे कुछ आपके पास ब्लेंड मोड आ रहा है, ऑपोसिटी आप चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ है प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी, तो फिलहाल ये डिसेबल है, लेकिन इसको इनेबल कैसे करना है मैं बताता हूँ। प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी को इनेबल करने के लिए आप पहले तो एक न्यू लेयर पे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको जो भी चाहिए आप ड्रॉ कर सकते हैं ऐसे। तो हमने ऐसा कुछ भी ड्रॉ कर दिया। अब अगर आपने शिफ्ट बैक स्पेस दबाया तो यहाँ पे देखिए प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी का एक डायलॉग बॉक्स आ रहा है। तो ये क्या करता है अभी देखिए। तो पहले तो देखिए अगर हमने ऑल्ट बैक स्पेस दबा दिया तो पूरा पूरा जो कैनवस है वो पूरा का पूरा कलर फिल हो जाता था। लेकिन अब देखिए अब यहाँ पे थोड़ी सी जगह पे ड्रॉ किया हुआ है और शिफ्ट बैक स्पेस दबाएंगे और यहाँ से कलर में कुछ ऐसा कलर ले लिया हमने। और अब बिना प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी के करेंगे तो ये पूरा कैनवस पर फिल करेंगे। लेकिन अगर आपने प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी के ऑन कर दिया तो आप देखिए ये उसी जगह पे कलर करेगा जहाँ पे पहले से कुछ था। तो ये आप देख सकते हैं ऐसा कर रहा है, मतलब प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी उसी जगह पे फिल करेगा जहाँ पे आपका पहले से कुछ बना हुआ है। और यहाँ पे एक चीज़ और है, यहाँ पे देखिए CONTENTAWAREFILL, इसी के बारे में आज का हमारा वीडियो है। तो CONTENTAWAREFILL के हम देखते हैं इस वाले इमेज पर।
इस वाले इमेज पर हम CONTENTAWAREFILL को देखेंगे। तो देखिए CONTENTAWAREFILL क्या है, यहाँ पे आप एडिट पे जाएंगे तो यहाँ पे आपके पास CONTENTAWAREFILL आ रहा होगा, लेकिन ये फिलहाल डिसेबल्ड है। तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं CONTENTAWAREFILL और शिफ्ट बैक स्पेस दबा के वहाँ से भी कर सकते हैं। यहाँ पे फिल पे जाएंगे तो भी यहाँ से कंटेंट अवेयर के फिल का डायलॉग बॉक्स आपके पास आ रहा होगा। अगर आपके पास फोटोशॉप का कोई पुराना वर्जन है तो आपके पास यहाँ पे CONTENTAWAREFILL नहीं आ रहा होगा, तो आप चेक कर लीजिएगा फिल में रहेगा। तो देखिए CONTENTAWAREFILL का काम क्या होता है। मान लीजिए ये एक बहुत अच्छी इमेज है, हमें इस ये जो चल के जा रहा है यहाँ से और इस इसके साथ इस डॉग जो है कुत्ता, तो इन दोनों को हमें हटाना है। तो उसके लिए हम लासो टूल लेंगे, यहाँ से सिलेक्शन बनाएंगे। और एक चीज़ याद रखिएगा कि इसका पूरा जो है सही से सिलेक्शन नहीं बनाना, बस एक उल्टा सीधा सिलेक्शन ही बनाना है, मतलब इसके सिलेक्शन के अंदर ये आ रहा हो इसी चीज़ के ध्यान रखना है। पूरा सिलेक्शन अगर आप यहाँ से ऐसे सही तरीके से सिलेक्शन बनाएंगे तो काम नहीं करेगा ये। तो अब देखिए इसका सिलेक्शन हमने बना लिया है। तो अगर, अगर आप शिफ्ट बैक स्पेस करेंगे तो भी यहाँ पे CONTENTAWARE आ रहा है, और अगर आप यहाँ से एडिट पे जाके CONTENTAWAREFILL पे जाएंगे तो भी यहाँ पे आ रहा है। तो हम यहाँ से CONTENTAWAREFILL पे फिलहाल जाएंगे तो अब देखिए ये आपके पास एक और डायलॉग बॉक्स आ गया है। तो इन दोनों को आप देखिए, ये जो एरिया, जितने एरिया पे आपका ग्रीन टाइप का कलर आ चुका है, इस वाली जगह से कुछ उठा के ये जितना एरिया सिलेक्शन के अंदर है इस जगह पे रखेगा, और ये, ये जो चल के जा रहे हैं ये नहीं रहेगी यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर आपने ओके कर दिया और मेक श्योर कि यहाँ पे आप output to output to new layer करिए, तो यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो देखिए ये हट चुका है। और अब अगर आप यहाँ से इस ओके करते तो देखिए ये पूरी तरह से यहाँ से हट चुका है। लेकिन जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये एक न्यू लेयर पर आया है। तो अगर ऊपर वाले लेयर को हमने ऑफ कर दिया तो नीचे अभी वो यहीं पे है, ऊपर वाला ऑन करेंगे तो ये हट जाएगा। तो ये हो गया आपका CONTENTAWAREFILL। तो आप देखिए CONTENTAWAREMOVE TOOL क्या है। यहाँ पे अगर आप हीलिंग ब्रश टूल के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आपके पास CONTENTAWAREMOVE TOOL है। तो इससे भी ऐसे ही एक उल्टा सीधा सिलेक्शन आपको बनाना है। और देखिए यहाँ पे ये एक डायलॉग बॉक्स है, यहाँ पे मूव, तो हम मूव कर सकते हैं इसको। सॉरी, इस लेयर को हम डिलीट कर रहे हैं और एक न्यू लेयर ले ले, और यहाँ पे सैम्पल ऑल लेयर्स करिएगा। तो देखिए सैम्पल ऑल लेयर्स करने से ये आपने सिलेक्शन बना लिया। अब इसको अगर यहाँ पे हटाएंगे तो पहले देखिए CONTENTAWAREFILL से पहले आप क्या कर रहे थे, उस चीज़ को डिलीट कर रहे हैं, लेकिन CONTENTAWAREMOVE TOOL की मदद से आप किसी चीज़ को दूसरी जगह पे लेकर रख सकते हैं। तो अगर हमने यहाँ पे छोड़ दिया ऐसे ही, और यहाँ से ओके कर दिया। तो ये कुछ लोड हो रहा है और आप देखिए यहाँ से यहाँ पे जो था ये वो यहाँ पे चली आई, लेकिन यहाँ से कुछ प्रॉब्लम, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम आ गई है, ऊपर से कुछ चीज़ें यहाँ पे आ चुकी है, तो इसे भी आप सही कर सकते हैं। तो इसके लिए सिलेक्शन बनाइएगा आप यहाँ से और शिफ्ट बैक स्पेस दबा के यहाँ से कंटेंट अवेयर, तो ये चला गया। तो आप देख सकते हैं। तो फिर से हम इमेज को रीसेट कर रहे हैं। तो आप देखिए इसके अंदर जब आप इस वाले CONTENTAWAREFILL MOVE TOOL में जाएंगे तो यहाँ पे आपके पास ऊपर में कुछ चीज़ें दिया हुआ है। पहले तो यहाँ पे मोड पे क्या है, मूव और एक है एक्सटेंड। तो हम, तो हमने मूव को तो देख लिया है, तो अब एक्सटेंड को देखते हैं। तो अब यहाँ से मान लीजिए ये जो चल के जा रहा है, यहाँ से हमें इसे थोड़ा सा लंबा बनाना है, तो यहाँ से हम एक सिलेक्शन लेंगे, सॉरी यहाँ से हम एक ऐसे सिलेक्शन लेंगे और इसे थोड़ा सा ऊपर की तरफ दे देंगे। तो अब देखिए इसका पैर थोड़ा लंबा हो रहा है। अब आप अब ओके प्रेस करेंगे तो देखिए ये लंबा हो गया, पहले इतना था अब इतना हो गया। अब समझ सकते हैं कि इसका काम क्या है। अच्छा, यहाँ पे CONTENTAWAREFILL MOVE TOOL पे यहाँ पे ट्रांसफॉर्म और ड्रॉ पे चेक लगा हुआ है, तो इसका क्या काम है देखिए, इसे अगर आपने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया है और आप चाह रहे इसे थोड़ी सी दूर रखा जाए, तो यहाँ पे थोड़ी सी दूर रखेंगे, दूर पे रखेंगे तो ये छोटा आएगा, तो इसे आप यहाँ से छोटा भी कर सकते हैं ऐसे। तो अगर यहाँ पे रख दिया आपने और ओके क्लिक कर दिया तो अब देखिए ये ऐसे हट भी गया है और यहाँ पे आ गया है। तो पहले ये ऐसा था, अब ऐसा है। तो इस वाली जगह पर जगह को आप ठीक भी कर सकते हैं, तो ऐसे आप एक्सटेंड पे रखिएगा। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब आप CONTENTAWAREFILL पे या पे मोड एक्सटेंड पे आप, तो ये आपका कॉपी जनरेट करेगा। तो यहाँ से हमने एक सिलेक्शन बनाया, इसे उठा के यहाँ पे रख दिया, तो ये कॉपी कर रहा है। ऐसे फिर से एक लिया, तो देखिए ये कॉपी कर रहा होता है, मतलब एक्सटेंड पे रखने से वो चीज़ों को कॉपी करता रहेगा। और उसके पास, उसके बाद यहाँ पे स्ट्रक्चर कुछ है, तो स्ट्रक्चर क्या है देखिए, मैं फिर से आपको दिखाता हूँ कि स्ट्रक्चर क्या काम करता है। तो यहाँ से, यहाँ से आपने सिलेक्शन बना लिया और यहाँ पे रख दिया। अब देखिए इस साइड से थोड़ा सा अजीब सा आ रहा है, तो यहाँ से आप स्ट्रैक से आपको कम भी कर सकते हैं। तो इसका लोएस्ट है वन और हाईएस्ट है सेवन। तो ये देखिए ये थोड़ा सा कुछ ऐसा ट्राई एंड एरर वाला काम है, तो इसे आप कम करेंगे तो देखिए ये थोड़ा सा लंबा आ रहा है, मतलब ये स्ट्रक्चर को थोड़ा सा चेंज करता हुआ दिखेगा आपको। और इसके बाद कलर है तो कलर को भी आप करेक्ट कर सकते हैं थोड़ा बहुत। तो यहाँ पे चारों तरफ बर्फ़ है इसलिए कलर काम नहीं कर रहा है, लेकिन अगर दो कलर के बीच में करेंगे तो आपका ऑब्वियसली यहाँ पे कलर में चेंजेस दिखेंगे। तो आई होप कि आप लोगों को CONTENTAWAREFILL समझ में आया होगा, और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में।